टाउन हॉल लेवल 9 अगर आप Townhall 9 न्यू हो या फिर Townhall 9 मैक्स हो, मैं आपको आज 10 ऐसे अटैक स्ट्रेटजी Townhall 9 की बताऊंगा जिससे आप किसी भी तरह के बेसिस को वॉर में इजीली 3 स्टार कर सकते हो। इवन आप पुशिंग भी कर सकते हो कुछ अटैक स्ट्रेटजी से, या फिर cwl में town hall 9 versus town hall 10 को भी इजीली 3 स्टार परफॉर्म कर पाओगे। ओके, नंबर 1 की बात करें तो yes, queen charge with lava loon, ये army combination on the popular army combination. इसकी टिप्स एंड ट्रिक की बात करें तो टिप्स एंड ट्रिक में सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है ए स्वीपर का ध्यान रखें, इस अटैक्स को परफॉर्म करना है और एक कॉर्नर्स आप लोगों को क्लियर करना है, वैल्यूएबल कॉर्नर्स को चूज करना है जहां पे ओपोनेंट की क्वीन, सीसी या फिर एक एडी डिस्ट्रॉय आप कर पाओगे। नहीं कर पाते हो तो कोई बात नहीं, मैक्सिमम डैमेज लेने की कोशिश करना, क्वीन को एट एंड तक जिंदा रखना है। ओके, परफेक्ट, हम लोग को एक यहाँ पे बेस मिल चुका है Townhall 9, ये 100% मैक्स बेसिस है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये बेस बहुत ही टिपिकल टाइप का बेसिस था। यहाँ पे इस बेसिस को देखने के साथ ही हम लोग को मोस्ट वैल्यूएबल कॉर्नर्स को चूज करना है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इस जगह से अगर हम लोग एंटर करते हैं तो यहाँ पे एक मोस्ट वैल्यूएबल थिंग्स हम लोग को देखने को मिल सकता है कि दो एडी आ जाएगा। तो हम लोग इस जगह से अटैक को परफॉर्म करते हैं। बेबी ड्रैगन को ड्रॉप कर दिए ताकि जल्दी से आसपास का एरिया जल्दी से क्लियर हो और यहाँ पे टाइम हंट आप लोग का कम हो, इसके लिए मैं पूरा कोशिश करूंगा कि सारे अटैक स्ट्रेटजी को किस तरह से इजीली आप परफॉर्म कर पाओगे टाइम मैनेजमेंट स्किल के साथ, वो चीज़ भी पे मैं पूरा फोकस रखूंगा। क्वीन चार्ज को यहाँ पे बस थोड़ी देर पूरे बेस्ट वे में परफॉर्म करनी है जब तक आप अपना एमिंग जो लक्ष्य रखे हो, जस्ट लाइक मेरा लक्ष्य है कि दो एडी को अगर हम लोग डिस्ट्रॉय कर देते हैं तो हम लोग अपने लावा लून को बहुत ही इजीली परफॉर्म कर पाएंगे। ओके, क्योंकि लावा एक यूनिट डायरेक्शन में रोटेट करेगा और उसके पीछे बलून्स आसपास के एरियाज को क्लियर करते हुए मूव आगे करेंगे, डिस्ट्रीब्यूट नहीं होगा इधर उधर लून, जिससे हम लोग का एक है स्पेल से सारे के सारे बलून्स स्टप हो जाएंगे। ओके, यहाँ पे एक रसपल को ड्रॉप कर देते हैं, बहुत ही शानदार। और यहाँ पे देखो ये जो सेकेंड वाला एडी है वो थोड़ा सा इशू क्रिएट कर रहा है, तो हम लोग क्वीन की यहाँ पे एबिलिटी को यूज कर देंगे ताकि जल्द से जल्द सेकेंड एडीज को भी टेक डाउन कर लिया जाए। ओके, यहाँ पे कुछ हम लोग के जो हीलर है वो बचे रह जाएंगे, ये परफेक्ट रहेगा। एंड यहाँ पे हम लोग अब किंग को ड्रॉप करते हैं, परफेक्ट। एंड uh, यहाँ से अब हम लोग सारे के सारे एक और रेस्पल नीचे क्वीन को दे देते हैं, उसके बाद हम लोग ऊपर से सारे बलून्स को रिलीज करेंगे लावा के साथ। एंड देख लेता हूँ, एक दे देता हूँ, चलो परफेक्ट। ध्यान वहाँ से हटाएंगे। अब यहाँ पे बलून्स को हम लोग स्प्रेड करेंगे एंड एक लावा को यहाँ पे हम लोग फिर ड्रॉप करेंगे, दूसरा लावा को भी हम लोग ड्रॉप करेंगे ऊपर से, और उस लावा के पीछे हम लोग सीसी के बलून्स को ड्रॉप करेंगे। ओके, सीसी के बलून्स जहाँ पे आप ड्रॉप करोगे वहाँ पे एक आप सीसी से लाए गए हेस स्पेल को भी आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो बलून्स बहुत ही प्रॉपरली वर्कआउट करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ पे एक और हेस स्पेल की हम लोग यहाँ पे ड्रॉपमेंट करेंगे थोड़ी ही देर में। यहाँ पे लावा को ट्रिगर करने की कोशिश की जा रही है, हेस स्पेल हम लोग ने ड्रॉप कर रखा है। एंड यहाँ पे देख सकते हो बेस पूरा ईजिली 3 स्टार डिस्ट्रॉयड है भाई साहब।
इसमें अब कोई भी चीज़ें की जरूरत नहीं है। यहाँ पे मैं पॉइजन स्पेल यूज कर दिया, अगर सीसी निकलता था तो यहाँ पे आप पॉइजन स्पेल सीसी पे भी यूज कर सकते थे, या नहीं तो ओपोनेंट की हीरोज पे भी आप यहाँ पे पॉइजन स्पेल यूज कर सकते हो। It's totally depend on you guys. But यहाँ पे हम लोग अब नाउ परफेक्टली इस बेस को 3 स्टार करने की ओर बढ़ रहे हैं। अब कुछ भी नहीं बचा है बेसिस में, 49 सेकंड की टाइमिंग लेफ्ट बची है और देख सकते हो ये बेस लगभग इजिली 3 स्टार होता हुआ दिख रहा है। सो, इस तरह से आप लोगों को बेस को रीड करते हुए किसी भी तरह के ऐसे Townhall 9 बेसेस मिलेंगे तो आप 3 स्टार इस आर्मी से परफॉर्म कर पाओगे। बट इसी के साथ साथ बी श्योर कि ऐसा प्रिडिक्शन या ऐसा कोशिश करना इस अटैक्स में कि क्वीन को एट एंड तक जिंदा रखना है, जिससे टाइम हंट और आपका 3 स्टार होने की जो चांसेस है ना वो 50 गुना इंक्रीज हो जाएगी। बस क्वीन को एट एंड तक जिंदा रखने की अगर आप कोशिश किए तो। ये मेरा इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक बेशक याद रखना दोस्तों। सो 99% एंड 100% के साथ ये पहला अटैक हम लोग एंड करते हैं। अब चलते हैं यहाँ पे सेकेंड अटैक स्ट्रेटजी के ऊपर। बट उसके पहले अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। सेकेंड आर्मी की बात करें तो यस, यहाँ पे हम लोग करने वाले प्रॉपर लावा लून की आर्मी कॉम्बिनेशन। पिछले बार हम लोग यहाँ पे क्वीन चार्ज लेते हैं। अब कुछ लोग के पास ऐसा सिचुएशन होगा कि उनकी क्वीन मैक्स ही नहीं है, ठीक है, यानी 20 लेवल से भी लो है, तो वो लोग क्वीन चार्ज करके ज्यादा उतना वैल्यूज नहीं निकाल पाएंगे। तो वो लोग यहाँ पे क्वीन चार्ज लावा लून को छोड़ करके प्रॉपर लावा लून की आर्मी कॉम्बिनेशन सेट कर सकते हो। ये एक प्रॉपर लावा लून की आर्मी कॉम्बिनेशन है, ओके। इस आर्मी को आप डायरेक्टली कॉपी कर भी सकते हो। सो यहाँ पे इस आर्मी कॉम्बिनेशन में सबसे पहले टिप्स एंड ट्रिक की बात करूंगा कि आप लोग को अपने किंग और क्वीन से अगर मैक्सिममली सीसी के ट्रुप्स को आप डिस्ट्रॉय कर देते हो तो बेटर होगा, एक एडी को डिस्ट्रॉय कर लेते हो तो ये भी बेटर होगा, या नहीं तो फिर आप लोगों को ये कोशिश करना है कि एक छोटा सा एरियाज को आप क्लियर कर लो जिससे जो बलून्स है वो डाइवर्ट ना हो डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में, पूरा स्ट्रेट फॉरवर्ड दो वे से आपको बलून्स को रिलीज करना है और दो वे से दो लावा को रिलीज करना, वो स्ट्रेटली किसी भी एरियाज को क्लियर करते हुए 3 स्टार करे। वेल, इसको और भी बेटर रूप में समझने के लिए हम लोग चलेंगे एक अटैक्स के लिए। वेल, यहाँ पे हम लोग को बेसिस मिल चुका है दोस्तों। यहाँ पे हम लोग इस बेस पे अटैक परफॉर्म करेंगे। एनालिसिस देखो यार, सबसे पहली चीज एयर स्वीपर के हम लोग डायरेक्शन को देख लेते हैं। एयर स्वीपर के डायरेक्शन अपोजिट डायरेक्शन में है तो ये हम लोग को थोड़ा सा इश्यूज क्रिएट हो सकता है, तो हम लोग एयर स्वीपर को अब रेगुलेट करेंगे चीजों को। मोस्ट वैल्यूएबल कंपार्टमेंट कौन सा रहेगा, आप देखो यहाँ पे इस कंपार्टमेंट से अगर हम लोग किंग क्वीन को रिलीज करके आगे बढ़ेंगे तो एक मोस्ट वैल्यूएबल कंपार्टमेंट रहेगा। तो यहाँ पे किंग क्वीन को हम लोग रिलीज कर दिए, यहाँ पे हम लोग बेबी ड्रैगन को रिलीज कर देते हैं और इसी के साथ साथ अब हम लोग थोड़ा सा इंतजार करेंगे और उसका सारे के सारे लावा और पीछे बलून्स को ड्रॉप कर देंगे। मैंने बोला था ना कि दो दो लावा के पैचेस में आपको रिलीज करना है, दो दो पैचेस में हम लोग रिलीज किए लावा को। एंड यहाँ पे एक है स्पेल ड्रॉप कर देंगे। सीसी के जो ट्रुप्स हैं, बलून्स है, वो स्ट्रेटली मूव ऑन कर जाएंगे एकदम straightly forward the centre. And एक और है स्पेल। पूरे स्टार्टिंग में ना आपको बलून्स को एकदम पुशअप करना, जितना जल्दी आप बलून को पुशअप कर सकते हो हेयर स्पेल से उतना जल्दी बलून को पुशअप करके इस छोर से उस छोर तक पहुंचाना है बस। उसके बाद देखो परफेक्टली कितना यार, मतलब मुझे लगता है कि 20 सेकेंड लगा होगा, 20 सेकेंड हार्डली साढ़े 20 सेकेंड में सारे के सारे बेसेस उड़ गए, कोई डिफेंस नहीं, नहीं बचा है। बलून्स देखो कितने सारे बचे हैं।
तो भाई इससे आसान चीज और क्या हो सकता है clash of clans में। तो गाइज ये one of the best army combination, इसे आप परफेक्टली यूज कर सकते हो। आप लोग पॉइजन स्पेल का इस्तेमाल कर सकते हो अगर सीसी निकला तो, नहीं तो फिर आप क्वीन पे भी इस्तेमाल कर सकते हो। चार लावा का जो लावा पप्स होता है ना, वो आराम से ओपोनेंट की क्वीन को भी उड़ा देगा। सीसी भी निकलता है ना तो मैक्सिमम केसेस में सीसी को भी उड़ा देता है, ठीक है। वेल आई बिलीव कि ये आर्मी बहुत ही ईजी आर्मी है, इसको आपको परफॉर्म करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। आप आसानी से इस आर्मी को परफॉर्म करके थ्री स्टार किसी बेसिस पे कर सकते हो। चलिए बात करते हैं थर्ड आर्मी की। यहाँ पे थर्ड आर्मी कॉम्बिनेशन की बात करें तो यस, यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं को वाई पी की। यस, गोलम, पेक्का और विजर्ड। पुरानी Townhall 8 की अटैक है जो Townhall 9 में भी बहुत ही अच्छी तरह से एग्जीक्यूट होती है। इस आर्मी कॉम्बिनेशन में सीसी बहुत वेरिएंट वेरिएंट लोग यूज करते हैं। मैं रिकमेंड करूंगा हॉग राइडर के साथ आप स्पेल में यहाँ पे स्केलेटन स्पेल बेशक ले सकते हो। स्केलेटन स्पेल रिलीज करके किनारे में आप हॉग राइडर को रिलीज करोगे ना, किसी भी एरियाज को बहुत ही इजीली क्लियर कर देगा, क्योंकि हॉग पे कोई अटैक नहीं करेगा, सब स्केलेटन पे अटैक करेगा और हॉग पीछे से सारे के सारे डिफेंसेस को फोड़ता हुआ आगे बढ़ सकता है, एक पॉसिबिलिटी। चलिए हम लोग अटैक से देखते हैं। इसकी प्रो टिप्स एंड ट्रिक बस इतना ही है कि आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि आपके पैकास कुछ सेंटर्स में जाएं, क्योंकि सेंटर्स क्लियर होना बहुत जरूरी होता है। इसमें मेन चीज होता है कि ट्रुप्स आपके ज्यादातर रोटेट हो जाते हैं, तो रोटेशन से ट्रुप्स को रोकना है और अपने ट्रुप्स को कोशिश करना है कि सेंटर्स में भेजें। ओके, ऐसे टिप्स एंड ट्रिक के साथ चलिए हम लोग इस अटैक्स को परफॉर्म करते हैं। ओके परफेक्ट, हम लोग यहाँ पे एक बहुत ही परफेक्ट बेस मिल चुका है Townhall 9 का, जो कि लगभग मैक्स बेसेस है। तो देखो ऐसे बेसेस में ना बहुत ही इजीली ऐसे हमें और भी बहुत ही इजीली परफॉर्म हो जाते हैं। सिंपली इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस आप लोगों को ट्रुप्स को एक ही परफेक्ट वे में रिलीज करना है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप ज़्यादा दिमाग लगाओगे तो आपको ऐसा लगेगा कि भाई कहाँ पे छोड़े या फिर कहाँ मैं ट्रुप्स रोटेट कर सकता है। इसमें आपको दो कॉर्नर्स में ट्रुप्स को रिलीज करना है। यहाँ पे मैंने दो गोलम्स को रिलीज कर दिया, चाहो तो एक गोलम एक पिक्का भी आप रिलीज कर सकते हो। और इसके बाद किंग और क्वीन को हम लोग उस कॉर्नर्स में ड्रॉप कर देंगे, या फिर किंग को ड्रॉप करके यहाँ पे कुछ विजर्ड्स को भी ड्रॉप कर सकते हैं, नहीं तो फिर क्वीन भी आप ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। हम लोग इस कॉर्नर्स में एक पेक्का को ड्रॉप करके सारे के सारे विजर्ड्स को ड्रॉप किए हैं। एंड इसी के साथ साथ हम लोग अब वॉल्स को तोड़ेंगे, वॉल्स को तोड़ के सारे के सारे एक और पेका को यहाँ पे ड्रॉप करेंगे जो कि आगे सेंटर में जाएगा। एंड uh, उसके बाद पीछे विजर्ड्स। एंड अब देखो कितना परफेक्ट वे में यहाँ पे एक एरिया क्लियर होते हुए आगे बढ़ रहा है। एक यहाँ पे आप चाहो तो जंप स्पेल भी यूज कर सकते हो, यानी तो फिर आप होल्ड भी कर सकते हो इनिशियल टाइम के लिए। ओके, 94% की डिस्ट्रक्शन हो चुकी है कंप्लीट। दो पैका बहुत ही आसानी से वर्क करते हुए आगे बढ़ रहा है। हीलिंग स्पेल आप यहाँ पे पैकास पे यूज कर सकते हो, एक रस पर पैकास पे यूज कर सकते हो, पीछे से आसपास के एरियाज बहुत आसानी से क्लियर हो जाएंगे। एंड उसके बाद जो विजर्ड्स है ना, अगर विजर्ड अगर आपके डैमेज नहीं होते तो भाई आधा काम तो विजर्ड ही कर देंगे आपके पीछे से क्लियरेंस वाला। एंड यहाँ पे देख सकते हो भाई हम लोग का एक हीलिंग स्पेल बचा हुआ है, जो कि हम लोग एक तरह से मान के चलो पेको को बचाने के लिए डाल दिए हैं, लेकिन नहीं भी डालते तो ये इजीली 3 स्टार था। एंड एक हम लोग का सीसी का स्पेल बचा हुआ है, स्केलेटन स्पेल, पॉइजन स्पेल बचा हुआ है। बेशक पॉइजन स्पेल अगर आप सीसी निकलता तो सीसी पे आप पॉइजन स्पेल यूज कर सकते हो, क्योंकि ज़्यादातर वॉर में सीसी निकलेंगे दोस्त, तो हम लोग को ये स्पेल में पॉइजन स्पेल रखना बहुत ज़रूरी होता है और ये आर्मी में हम लोग सीसी भी अपना यूज़ नहीं किए, बहुत ईजिली थ्री स्टार हो गया। तो एक काफ़ी स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी है, मैं बता रहा हूँ, जो जो आर्मी बता रहा हूँ काफ़ी स्ट्रॉन्गेस्ट आर्मी बता रहा हूँ। इसको अगर आप सीख लेते हो ना तो आप ईजिली किसी भी तरह के Townhall 9 बेसिस पे एकदम प्रो प्लेयर के साथ, ई स्पोर्ट प्लेयर के साथ थ्री स्टार परफॉर्म कर सकते हो यार। चलते हैं नंबर फोर आर्मी की ओर, mass vulc attack strategy. Yes, mass vulc attack strategy one of the most popular attack strategy, खास तौर पे इसे लोग पुशिंग में यूज करते हैं। इसमें मैं थोड़ी सी चेंजेस करके आप लोगों को बता रहा हूँ। इसमें मास वल्क के साथ यहाँ पे हम लोग कुछ विचेस भी लिए हैं और दो पैका लिए हैं। इस चेंजेस के साथ इस आर्मी को आप बहुत ही ईजिली परफॉर्म कर सकते हो। पूरे टिप्स एंड ट्रिक की बात करें तो यहाँ पे कोशिश करना है कि वल्क आपके सेंटर्स में कुछ ना कुछ वल्क आपके सेंटर्स में जाना बहुत जरूरी है, क्योंकि सेंटर्स को बस आपकी वल्क ही क्लियर कर सकती है। ओके, अगर पैका चले जाते हैं, हीरोज चले जाते हैं, इट्स वेरी गुड, नहीं तो फिर ये कोशिश करना है कि अपने किंग और क्वीन के साथ एक कॉर्नर्स को फनलिंग करे, एक पैका और कुछ यहाँ पे विचेस के साथ दूसरे कॉर्नर्स को फनलिंग करे और सेंटर से सारे के सारे एक पैका और बाकी वॉल को रोटे बीच में घुसा दे। एक जंप स्पेल इसलिए आप लेके भी जा रहे हो, अगर वॉल ब्रेकर डिस्ट्रॉय हो जाता तो अर्ली स्टेज में जंप स्पेल को भी ड्रॉप करके आप अटैक्स को परफॉर्म कर सकते हो और मौका देखते ही सीसी को रिलीज करना है। ओके, चलिए यहाँ पे मैं आपको अटैक्स परफॉर्म करके दिखाता हूँ किस तरह से आर्मी से आप परफॉर्म कर सकते हैं अपने अटैक्स। ओके, यहाँ पे एक बहुत ही परफेक्ट बेस मिल चुका है, एक नेट कॉपीड बेस है। काफ़ी लोग इसे आप लोग देखे होंगे, मल्टीप्लेयर में लोग इसे यूज़ भी करते हैं और वॉर्स में भी काफ़ी लोग देखे होंगे। मैक्स बेसिस है, तो यहाँ पे इस बेसिस में सबसे बड़ी चीज़ है कि सेंटर्स में तो वल्क उतने आसानी से जाएंगे नहीं, कोई बात नहीं, हम लोग जो टिप्स एंड ट्रिक है उनको बस फॉलो करते हुए आगे बढ़ेंगे। और यहाँ पे एक बेबी ड्रैगन को ड्रॉप कर दिए एंड यहाँ पे एक पैका को ड्रॉप करेंगे, थोड़ा विचेस को ड्रॉप कर देते ताकि कॉर्नर्स का फनलिंग हो जाए। यहाँ पे क्वीन के साथ एक पैका एंड कुछ यहाँ पे वॉल ब्रेकर्स जिससे वॉल्स टूट जाएंगे, परफेक्ट। और सारे के सारे यहाँ पे अब ट्रुप्स को हम लोग डिप्लॉय कर देंगे। ओके, यहाँ पे सारे के सारे वर्क्स को हम लोग डिप्लॉय कर देते हैं, वेरी गुड। देखो सारे के सारे वर्क्स यहाँ पे सेंटर में जा चुके हैं, बस और कुछ चाहिए नहीं। अब चीज़ें रोटेट कर जाए तो और भी ज़्यादा बेस्ट होगा, ठीक है, क्योंकि किनारे के एरियाज को भी क्लियर करना है। और यहाँ पे हम लोग और स्केलेटन स्पेल ड्रॉप किए हैं एक्सबोज पे और वर्क यहाँ पे काफ़ी डिस्ट्रॉय हो रहा है, ठीक है। तो आप कोशिश करो कि वर्क पे आप हीलिंग स्पेल ड्रॉप कर दो। हम लोग थोड़ा डिले कर दिए हैं, आपको पहले ही ड्रॉप कर लेना चाहिए। ओके, हॉग राइडर्स के यहाँ पे ड्रॉपमेंट बहुत ही परफेक्टली आसपास के एरियाज को क्लियर करते हुए आगे बढ़ेंगी। और यहाँ पे पैकास भी आ चुका है, जंप स्पेल का आप इस्तेमाल करके सारे पैकास को अंदर एक्सबोज के कंपार्टमेंट में लेके जा सकते हो। तो बेशक हम लोग उससे एक्सबोज को डिस्ट्रॉय करने के लिए पैकास को जंप करवाएंगे। एंड बाकी अब फिर इस बेसिस में देख लो यार, कुछ बचा ही नहीं है, लग रहा है कुछ बचा हुआ। इनफैक्ट क्वीन की एबिलिटी बची हुई है, काफ़ी सारे हॉग राइडर्स बचे हुए हैं, पैकास बचा हुआ है, किंग की एबिलिटी जस्ट यूज हुई है और ये एक परफेक्ट थ्री स्टार है। स्टिल अगर सीसी निकलता है तो पॉइजन स्पेल यूज करो, नहीं निकलता है तो यूज करने की कोई जरूरत नहीं है। परफेक्टली आप थ्री स्टार कर लोगे इस बेसिस को, है ना। बहुत ही आसानी से परफॉर्म करने वाली आर्मी है, तो आप इस आर्मी को भी परफॉर्म करके इजीली थ्री स्टार कर सकते हो।
चलते हैं नेक्स्ट अटैक स्ट्रेटजी की ओर। पांचवी अटैक स्ट्रेटजी की बात करें तो यहाँ पे आता है आपके mass hog with the help of queen charge. तो इस अटैक स्ट्रेटजी को परफॉर्म करने के लिए आप लोग को सिंपली अपने क्लैन कैस्टल में भी आप चाहे तो हॉग राइडर्स को ले सकते हो और यहाँ पे एक स्केलेटन स्पेल की जरूरत होगी। कोशिश करना इसके बेसिक टिप्स एंड ट्रिक है, आप यहाँ पे पॉइजन स्पेल नहीं लेके जा रहे हो तो सीसी के ट्रुप्स को आपको प्रायोरिटी रखना है कि पहले टेक डाउन करें। अगर सीसी के ट्रुप्स प्रायोरिटी नहीं दोगे तो मे बी चांसेस है कि सीसी के जो ट्रुप्स लेके गए ओपोनेंट के वो आपके सारे हॉक्स को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो दो मेन इंपॉर्टेंट थिंग्स है यहाँ पे, ओपोनेंट की क्वीन को डिस्ट्रॉय करना और सीसी को डिस्ट्रॉय करना सबसे मोस्ट प्रायोरिटेबल चीज़ होता है। और हॉग राइडर्स पे हीलिंग स्पेल वहाँ पे ज़्यादातर कोशिश करना है ड्रॉप करने की जहाँ पे बॉम्ब टावर और विजर्ड टावर हो और साथ में वहाँ पे चांसेस है कि बॉम्ब भी निकल जाए। तो हेल्थ कहीं भी कम दिखता है आपको, आधा से ज़्यादा हेल्थ डाउन हो चुका है ऑलरेडी हॉग राइडर का, तो वहाँ पे हीलिंग स्पेल आप यूज़ कर सकते हो। नहीं तो एक ऊपर ऊपर बता दिया हूँ कहाँ पे यूज़ करना बेस्ट होता है। ओके परफेक्ट। यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग सा एक मैक्स Townhall 9 का बेस हम लोग को देखने को मिल चुका है और एक्सबोज भी दोनों ग्राउंड सेटेड है, कोई इश्यू वाली बात नहीं है। एंड uh, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग को चीज़ों को एनालिसिस करना पड़ेगा। ओके, मैं यहाँ पे मैक्सिमम वैल्यूज निकालने की कोशिश करूँगा। तो ये वाला जो कंपार्टमेंट मुझे दिख रहा है ना, क्वीन वाला कंपार्टमेंट, वो बेस्ट है, जिससे हम लोग ओपोनेंट की क्वीन को भी टेक डाउन कर सकते हैं और एक एक्सपोज को भी टेक डाउन कर सकते हैं। तो लेट्स गो। एंड uh, यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ड्रॉप करेंगे क्वीन को एंड हम लोग सीसी को ज़रूर टेस्ट करेंगे भाई, विदाउट सीसी को टेस्ट किए आगे बिल्कुल नहीं बढ़ना है। वॉर है तो बेशक आपको सीसी को तो एट एनी हाउ टेस्ट करना है और निकाल के क्वीन चार्ज से डिस्ट्रॉय करना है। यहाँ पे हम लोग काफ़ी सारे वॉल ब्रेकर्स को ड्रॉप कर देंगे जिससे वॉल्स टूट जाए। ओके परफेक्ट, वॉल्स टूट गया। अब जो ओपोनेंट की क्वीन है ना वो ईजिली यहाँ पे डिस्ट्रॉय हो जाएगी, इसमें कोई इश्यू वाली बात नहीं है। क्वीन यहाँ पे ईजिली डिस्ट्रॉय हो जाएगी। एंड uh, इसी के साथ साथ 11% का डिस्ट्रक्शन कंप्लीट, गुड, 12% का डिस्ट्रक्शन कंप्लीट। एंड uh, इसी के साथ साथ uh, जो क्वीन है वो बेस्ट वे में आगे बढ़ रही है और कोई चीज़ की ज़रूरत नहीं है। अभी हम लोग बस थोड़ा सा क्वीन चार्ज को लंबा खींचना है तो हम लोग खींच रहे हैं। ओके, ऊपर से दो हॉग राइडर्स को ड्रॉप कर देते हैं, सीसी रहेगा तो निकल जाएगा, ठीक है। एक जाइंट बॉम्ब भी हम लोग फोड़ दिए, ये सोने पे सुहागा। एंड uh, सीसी नहीं है यार, ठीक है, सीसी नहीं है तो हम लोग अपने अटैक्स को परफॉर्म करेंगे, नहीं तो फिर यहाँ पे जब तक सीसी डिस्ट्रॉय नहीं हो जाता यहाँ पे हम लोग क्वीन चार्ज को एग्जीक्यूट करते रहते, उसके बाद हॉग राइडर्स को रिलीज करते। यहाँ पे हॉग्स को हम लोग डिप्लॉय कर चुके हैं एंड यहाँ पे एक हीलिंग स्पेल को ड्रॉप करते हैं। ऊपर से हम लोग यहाँ पे सीसी के हॉग्स को डिप्लॉय करेंगे। देखो आर्चर को हम लोग डिस्ट्रैक्ट किए पहले, उसके बाद यहाँ पे सारे के सारे हॉग राइडर्स को डिप्लॉय किए हैं एंड उसके बाद यहाँ पे एक हीलिंग स्पेल को ड्रॉप कर देते हैं।
क्योंकि विजर्ड टावर भी है और यहाँ पे बॉम्ब टावर भी था, तो यहाँ पे डैमेज ज़्यादा पड़ जाता स्प्लैश डैमेज वाले बिल्डिंग से, इसलिए हम लोग वहाँ पे हीलिंग स्पेल का यूज़ किए। और यहाँ पे एक और हीलिंग स्पेल को हम लोग ड्रॉप कर देते हैं और थोड़ा सा डिस्ट्रक्शन के लिए हम लोग ऑलरेडी यहाँ पे स्केलेटन स्पेल ड्रॉप कर चुके हैं। सो, अब इस बेस में कुछ नहीं बचा यार, हम लोग मैक्सिमम ऑफ हॉक्स नहीं है, लार्ज अमाउंट ऑफ हॉक्स को बचा के रखे, वेरी फ्यू हॉक्स ही डिस्ट्रॉय हुए हैं और ये बेस भी 3 स्टार है। एकदम लग नहीं रहा है कि एकदम मक्खन सा अटैक चल रहा है, बहुत ही इजीली 3 स्टार अटैक फॉर्म हो जाएगा। बस इन्हीं कुछ टिप्स एंड ट्रिक को आपको लेके चलना है। Never fail attack strategy town hall 9 की गाइस। यहाँ पे स्पेल है, स्वैग मारो, अपने ओपोनेंट को दिखाओ, you are pro player. So guys इसी के साथ यहाँ पे ये अटैक्स भी एंड होता है। एंड स्टिल अगर आप लोग चैनल पे नहीं हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को नहीं प्रेस किया हो तो जरूर से जरूर प्रेस करो, अपने फ्रेंड लोग के साथ भी इस वीडियो को जरूर शेयर करना। एंड चलेंगे नंबर 6 आर्मी की ओर। नंबर 6 आर्मी की बात करें तो यहाँ पे आ जाता है क्वीन चार्ज के साथ पिक्का विच की आर्मी कॉम्बिनेशन। ये एक काफी तगड़ी और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग आर्मी कॉम्बिनेशन है। इसकी टिप्स एंड ट्रिक की बात करें तो इसमें भी क्वीन चार्ज से आपको मैक्सिमम वैल्यूज निकालना है, जिसमें कोशिश करना है कि ओपोनेंट की स्प्लैश डैमेज वाले बिल्डिंग को सबसे पहले आप टारगेट ले। ओके, सीसीज अगर है तो उनको भी टारगेट ले लो, नहीं तो फिर सीसी को सेंटर में भी जो विचेस है ना वो उसको सेंटर्स में लेके जाना है। एट एंड एंड ये कोशिश करना कि रोटेट ना करे ज्यादा विच, कम से कम 3 विच सेंटर्स में भी जाए, 2 विच रोटेट कर जाते तो चलता है, 3 विच को सेंटर्स में लेके जाना है और इजिली आप किसी बेसिस को 3 स्टार करोगे। ठीक है, हॉग राइडर्स को उसी डायरेक्शन से रिलीज करा जहां पे आपको मोस्ट फेवरेबल कंडीशन प्रोवाइड हो, जो कि हॉग राइडर्स को ज़्यादा डिस्ट्रॉय ना करे बिल्डिंग और हॉग राइडर्स आसानी से उन बिल्डिंग्स को डिस्ट्रॉय कर दे, या फिर स्केलेटन स्पेल को ड्रॉप करके किसी एरिया से एंटर कर सकते हो, है ना। चलिए अटैक से देखते हैं। ओके, परफेक्ट, एक बहुत ही शानदार सा बेस यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल चुका है। यहाँ पे देख सकते हो इस बेसिस में आ, जो एक्सबोज है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पोजीशन पे प्लेस्ड है। तो यहाँ पे हम लोग को एक वीक पोजीशन दिखा है, इस वीक पोजीशन से हम लोग एंटर करते हैं। सो, यहाँ पे जस्ट लाइक मैंने बोला था क्वीन चार्ज को एक बेस्ट वैल्यूज निकालने के लिए आपको ड्रॉप करना है हमेशा, तो यहाँ पे हम लोग क्वीन चार्ज को ड्रॉप किए। एंड इसी के साथ साथ यहाँ पे एक देखो यहाँ पे बॉम्ब टावर है ना, तो सीसी भी निकल गए, बहुत ही बेस्ट है। सीसी निकलना इज टू गुड, लेकिन यहाँ पे बॉम्ब टावर है, वॉल ब्रेकर देने से शायद डिस्ट्रॉय हो जाए, डिस्ट्रॉय हो गया तो चलिए कोई बात नहीं, ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जब भी कुछ ऐसा कंडीशन क्रिएट हो, क्योंकि अगर मेरी क्वीन रोटेट भी करती तो ये फायदेमंद ही है यार, ठीक है। अभी क्वीन का रोटेशन करना यानी इसका मतलब हम लोग को यहाँ पे कहीं दूर डायरेक्शन में एक गोलम को आप ड्रॉप करो, दो विचेस को ड्रॉप करो और किंग को इससे भी दूर थोड़ा ड्रॉप करो, ताकि कोई भी पॉसिबिलिटीज बचे ही नहीं कि सारे के सारे ट्रुप्स आपके रोटेट कर जाए। दो पैका के साथ यहाँ पे काफी सारे विचेस को और भी हम लोग ड्रॉप करेंगे। अब ये सब मिलकर वॉल्स को तोड़ेंगे, ठीक है। कभी भी ऐसा सिचुएशन ऐसा क्रिएट हो, आपकी वॉल ब्रेकर डिस्ट्रॉय हो जाए, तो इस ट्रिक को आजमाओ और आपके सारे ट्रुप सेंटर में जाएंगे।
यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैं चाहता तो एक रस स्पेल का भी इस्तेमाल कर सकता था, लेकिन अभी नहीं करेंगे, कोई हम लोग को ज़्यादा डैमेज नहीं पड़ रहा है, इसलिए हम लोग कोई स्पेल का यूज़ नहीं करेंगे। अंदर घुसा करके यूज़ किए। अब देखो यहाँ पे जो ट्रुप्स है ना, वो वॉल्स को आराम से तोड़ते हुए आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे हम लोग मौका देखते ही सारे के सारे हॉग राइडर्स को रिलीज कर दिए हैं और हॉग राइडर्स आसानी से आसपास के एरियाज को क्लियर करते हुए आगे बढ़ेंगे। ओके, यहाँ पे एक और हीलिंग स्पेल का हम लोग यूज़ कर लेते हैं और यहाँ पे चाहो तो आप लोग स्केलेटन स्पेल का भी यूज़ कर सकते हो। काफ़ी सारी विच बची हुई है और जो अपनी क्वीन है वो भी आसपास के एरियाज को बहुत ही परफेक्टली क्लियर करते हुए आगे बढ़ेगी। एंड यहाँ पे एक और हम लोग स्केलेटन स्पेल को ड्रॉप कर दिए ताकि डिस्ट्रैक्ट और हॉग राइडर्स हम लोग के बचे रहें। और एक और हीलिंग स्पेल की ड्रॉपमेंट के बाद ये एक परफेक्ट थ्री स्टार है। दिख रहा है कुछ बेसेस में गाइस? एकदम बेशक कुछ नहीं दिख रहा है। तो बेसिकली आप लोग इस तरह से इस आर्मी को परफॉर्म करके लगभग मैक्सिमम ऑफ केसेस में एक बिग पॉसिबिलिटीज थ्री स्टार की रख सकते हो, है ना। काफी शानदार आर्मी कॉम्बिनेशन, यस ये भी मुझे काफी आर्मी कॉम्बिनेशन पसंद है। सो, मुझे कमेंट सेक्शन में सभी लोग जरूर बताना कि आपके सबसे फेवरेट आर्मी कौन सी इन टेन अटैक स्ट्रेटजी में, ठीक है। नंबर सेवन आर्मी कॉम्बिनेशन की बात करें तो यस हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पे mass baby dragon attack strategy की। मास बेबी ड्रैगन एक पुशिंग आर्मी कॉम्बिनेशन है, अगर आप Townhall 9 से लीजन पुश करना चाहते हो तो इस आर्मी कॉम्बिनेशन को आप बेशक यूज में ला सकते हो। इसमें बेसिक टिप्स एंड ट्रिक होता है कि दो जो एट डिफेंसेस होता है ना उसको अपने लाइटनिंग स्पेल से डिस्ट्रॉय करना होता है। चार लाइटनिंग स्पेल एक एडी को डिस्ट्रॉय कर देगा। ओके, उसके बाद एक लाइटनिंग, एक एडी को आपको अपनी क्विंचा से डिस्ट्रॉय करना पड़ता है। और ऐसा पॉसिबिलिटीज हो कि किनारे में रखा हुआ है एक एडी तो उसको आप बेबी ड्रैगन से डिस्ट्रॉय कर दो, या नहीं तो फिर अपने सीसी से डिस्ट्रॉय कर सकते हो। बस उसके बाद बेबी ड्रैगन तहलका मचा देगी बेसिस में, कोई बेबी ड्रैगन को रोकने वाला नहीं होगा। चलिए मैं इस आर्मी से आपको अटैक करके दिखाता हूँ। ओके परफेक्ट, यहाँ पे हम लोग को बेसिस मिल चुका है। अब यहाँ पे हम लोग इस बेसिस को ही थ्री स्टार करते हैं। देखो भाई साहब यहाँ पे जो एडी है ना वो सेंटर्स में है, लेकिन हम लोग फिर भी थ्री स्टार करेंगे। चलो इनके पास प्रॉपर टिप्स एंड ट्रिक के साथ हम लोग आगे बढ़ते हैं। ज़्यादा कुछ दिमाग नहीं लगाना, जो मैंने टिप्स एंड ट्रिक बताया बस उसको फोकस करते हुए स्पेसेस पे आगे बढ़ना है। सो, यहाँ पे हम लोग इस एरिया से एंटर करेंगे जिससे ओपोनेंट की क्वीन को हम लोग डिस्ट्रॉय कर सके। क्वीन को एंड तक जिंदा रखना है भाई साहब, ये चीज़ एकदम पूरा फोकस में रखना। सो, यहाँ पे हम लोग क्वीन को ड्रॉप किए, हीलर्स को ड्रॉप करेंगे, यहाँ पे वॉल ब्रेकर्स को ड्रॉप करेंगे, ठीक है। तो इस जगह वॉल ब्रेकर्स को हम लोगों ने ड्रॉप कर रखा है। अभी देखो जो ओपोनेंट की क्वीन है ना वो अब डिस्ट्रॉय हो जाएगी। यहाँ पे मे बी चांसेस ऐसा क्रिएट हो सकता है कि आपकी क्वीन को ज़्यादा डैमेज पड़े, तो उसमें क्वीन की आप एबिलिटी भी यूज़ कर सकते हो। किंग को हम लोग ऊपर ड्रॉप किए डिस्ट्रक्शन के लिए एंड यहाँ पे अब हम लोग लाइटनिंग स्पेल से अपोजिट डायरेक्शन, अपोजिट डायरेक्शन वाले यहाँ पे लाइटनिंग स्पेल को ड्रॉप करके एरियाज को क्लियर करना है, यानी एडीज को डिस्ट्रॉय करना है, ठीक है। यहाँ पे हम लोग अपोजिट डायरेक्शन के एडीज को डिस्ट्रॉय कर दिए। अब एक एडी ऊपर वाला ही बचा है गाइस। यहाँ पे बेबी ड्रैगन को स्प्रेड कर दीजिए ताकि एरियाज बहुत ही जल्दी क्लियर होते जाए, टाइम हंट से बचेंगे, ठीक है। सो थर्टी थ्री परसेंट का डिस्ट्रक्शन कंप्लीट। यहाँ पे हम लोग एक हॉग राइडर्स को डिप्लॉय करते हैं। ओ हॉग राइडर्स काफ़ी उधर भाग गया है, तो ये थोड़ा चलो हो जाता है जी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फिर भी आप थ्री स्टार कर दोगे क्योंकि एक एरिया अच्छा हॉग राइडर्स क्लियर कर सकता है।
देखते हैं। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा किस्मत खराब था, इतना किस्मत आई बिलीव आपका खराब नहीं होगा। जो बेबी ड्रैगन है ना वो इनफ अमाउंट में है और क्वीन को कोशिश करना जिंदा रखने का एंड तक। यहाँ पे क्वीन हम लोग एंड तक जिंदा रखने की कोशिश करेंगे और इजीली ये थ्री स्टार होगा, बिलीव मी। एंड यहाँ पे जो बेबी ड्रैगन्स है वो किंग को भी डिस्ट्रॉय कर देंगे ईजिली। एंड uh, देख सकते हैं जो क्वीन है वो स्टिल जिंदा है। क्वीन की एबिलिटी भी यहाँ पे अभी तक हम लोग यूज़ नहीं किए। ऊपर से एक विजर्ड्स को ड्रॉप किए, नीचे से एक विजर्ड्स को ड्रॉप करेंगे और या आप देख सकते हो यहाँ पे एक परफेक्टली एरियाज क्लियर हो चुके हैं। जो क्वीन है वो वॉल्स को तोड़ेगी और उसके बाद यहाँ पे हम लोग जो पांच बेबी ड्रैगन है उन्हें स्प्रेड करेंगे। ऊपर से मैं बेबी ड्रैगन ट्रैप स्प्रेड करूंगा जब क्वीन एडी को डिस्ट्रॉय कर लेगी, ठीक है। ओके परफेक्टली क्वीन यहाँ पे एडी को डिस्ट्रॉय कर लिए। अब दो बेबी ड्रैगन जो हम लोग बचाए हुए हैं ना, इसका छोड़ने का भी जरूरत नहीं है, इजीली थ्री स्टार हो जाएगा, लेकिन हम लोग यहाँ पे छोड़ देते हैं, ठीक है। एंड uh, यहाँ पे क्वीन की एबिलिटी भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं भी करेंगे तो थ्री स्टार ही है। आर्मी रिलीज कर दो और या this is a perfect three star. देखो कितनी परफेक्ट आर्मी है, दैट्स वाई ये आर्मी एक पुशिंग आर्मी कहलाती है। ओके, चलेंगे नेक्स्ट अटैक स्ट्रेटजी की ओर। नेक्स्ट आर्मी कॉम्बिनेशन की बात करें तो ये आर्मी कॉम्बिनेशन थोड़ी टिपिकल आर्मी कॉम्बिनेशन हो सकती है। इसमें आप लोग को सिक्स विच के साथ तीन पैका एंड कुछ जाइंट्स ले जाना होता है। ये आर्मी आप तब यूज करो जब आपके पास गोलम्स के लेवल काफी कम है, ओके, और आप क्वीन चार्ज परफॉर्म नहीं कर सकते हो, क्वीन के भी लेवल्स कम है, तो ये आर्मी को आप बहुत बेशक बेस्ट वे में परफॉर्म करके इजिली थ्री स्टार ला सकते हो। इसकी बेसिक टिप्स एंड ट्रिक ये होती है कि आपको अपने विचेस को सेंटर्स में लेके जाना होता है एक पैका के साथ, और कुछ विचेस को यहाँ पे रोटेट भी करवा सकते हो तो बेशक करवा दो। और मौका देखते ही यहाँ पे हॉग राइडर्स को रिलीज करके आप आसानी से एक एरियाज को भी क्लियर कर सकते हो। जो सेंटर्स में विचेस जाएंगी ना वो सीसी को डिस्ट्रॉय कर सकती हैं, तो मेन प्रायोरिटीज आपको रखना है आ, कि जो स्प्लैश डैमेज वाला बिल्डिंग है उनसे अपने ट्रुप्स को बचाने की। ओके, चलिए एक अटैक परफॉर्म करके मैं बताता हूँ किस तरह से आप इस अटैक से भी इजीली थ्री स्टार किसी बेसिस पे कर सकते हो। ओके परफेक्ट, यहाँ पे हम लोग एक बहुत ही शानदार सा बेस देखने को मिल रहा है। इस बेस पे हम लोग अटैक करेंगे। जो अपनी पहली प्लानिंग होगी ना वो सेंटर से एंटर करने की होगी और सेंटर तक जाने की भी होगी, ठीक है। आ, दो कॉर्नर्स में हम लोग अपने ट्रुप्स को रिलीज करेंगे और सेंटर से हम लोग साइड चीज़ों को सेंटर में ले जाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैं वॉल ब्रेकर्स को ड्रॉप कर देता हूँ। गुड, सारे के सारे पैका और विचेस को ड्रॉप करेंगे। देखो अब सारे के सारे पैका और जो विचेस हैं वो सेंटर में आने की कोशिश करेंगे। सिक्सटीन परसेंट का ऑल ओवर डिस्ट्रक्शन यहाँ पे इजीली कंप्लीट हो चुका है।
ट्वेंटी परसेंट की डिस्ट्रक्शन यहाँ पे हासिल हो चुकी है, twenty three percent and twenty four percent. And यहाँ पे जो देखो कुछ विचेस यहाँ पे रोटेट कर गई, यही चीज़ मैं आपको कह रहा था। अब नीचे से सारे के सारे हॉगडेस को ड्रॉप करके यहाँ पे हम लोग कोशिश करेंगे एक हीलिंग स्पेल को ड्रॉप करने की और यहाँ पे डिस्ट्रैक्ट करने के लिए स्केलेटन स्पेल भी हम लोग रखे हुए हैं। ओके, यहाँ पे कॉर्नर्स में अब हम लोग हीलिंग स्पेल को ड्रॉप कर देते हैं, जैसे कुछ और भी हॉग राइडर्स बचे रहेंगे और बाकी ये एरिया क्लियर है भाई साहब। अगर आप देखोगे किंग की स्टिल एबिलिटी यहाँ पे बची हुई है और यहाँ पे क्वीन की भी एबिलिटी बची हुई है और डिफेंस के मामले में कुछ नहीं बचा है। अगर इस क्लैन कैस्टल ट्रुप्स ओपोनेंट का निकलता है तो यहाँ पे पॉइजन स्पेल आप यूज कर सकते थे, कोई ज़रूरत नहीं है। आप इजीली यहाँ पे देख सकते हो परफेक्टली थ्री स्टार आप परफॉर्म कर रहे हो और आसानी से परफॉर्म हो भी जाएगा। ठीक है, ये भी बहुत कूलेस्ट आर्मी है जिसे आप परफॉर्म करके इजीली किसी तरह के भी बेसिस पे थ्री स्टार परफॉर्म कर सकते हो। मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना आपको सबसे फेवरेट कौन सा लगा अटैक्स और कौन सी आर्मी आपकी one of the favourite army combination होने वाली है Townhall 9 के लिए। ठीक है, 95% के ऑलवेट डिस्ट्रक्शन कंप्लीट हो चुका है और ये परफेक्टली नाउ हम लोग थ्री स्टार परफॉर्म करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट आर्मी कॉम्बिनेशन की ओर। एंड यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट अटैक स्ट्रेटजी की बात करें तो यहाँ पे आता है आपकी dragon attack strategy. Dragon attack strategy बहुत ही ईजिली है एंड कॉमन आर्मी कॉम्बिनेशन होता है। इस आर्मी कॉम्बिनेशन में आपको नाइन ड्रैगन के साथ एट बलून्स लेके जाना है और यहाँ पे क्लैन कैस्टल में भी बलून्स की सेगमेंट को रखना है। ओके ओके, ये एक परफेक्ट बेस है हम लोग को देखने को मिल रहा है और यहाँ पे क्वीन भी सेंटर में है। इसकी बेसिक टिप्स एंड ट्रिक की बात करें तो इसमें आपको एयर स्वीपर का ध्यान देते हुए अटैक्स को परफॉर्म करना है। क्वीन पे देखना है क्वीन इजीली टेक डाउन हो जाए, नहीं तो क्वीन ना यहाँ पे थोड़ा दिक्कत क्रिएट कर देती है। ओके सो यहाँ पे बेसिकली हम लोग जो अटैक्स को परफॉर्म करेंगे वो यहाँ पे ऑलमोस्ट फाइव ओ क्लॉक के जगह से अटैक्स को परफॉर्म करेंगे। यहाँ पे किंग और क्वीन को ड्रॉप कर देते हैं। एक एरिया कॉर्नर्स के एरिया में किंग और क्वीन को ड्रॉप करके आप थोड़ा सा फनलिंग क्रिएट कर लोगे, जिससे जो ड्रैगन है ना वो बेस के चारों ओर नहीं रोटेट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे ड्रैगन को हम लोग ड्रॉप कर दिए। ड्रैगन के ड्रॉपमेंट के बाद यहाँ पे कुछ बलून्स को ड्रॉप करेंगे। सीसी के बलून्स को ड्रॉप करने का परफेक्ट टाइम का आपको इंतजार करना है, एक ही जगह सब चीज़ को नहीं ड्रॉप कर देना है। यहाँ पे हम लोग रेस स्पेल की मदद से बलून्स को बूस्टअप करेंगे और एक और रेस स्पेल को हम लोग ड्रॉप करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो जो रेस स्पेल की ड्रॉपमेंट के बाद जो ओपोनेंट की क्वीन है वो भी ईजिली थ्री स्टार हो चुकी, डिस्ट्रॉय हो चुकी है। फोर्टी सिक्स परसेंट के यहाँ पर डिस्ट्रक्शन हो चुका है। ऊपर से हम लोग बलून्स को ड्रॉप कर दिए एंड इसके बाद यहाँ पे हम लोग एक रस स्पेल की भी ड्रॉपमेंट कर दिए टाउन हॉल के पास, जिससे जो टाउन हॉल है इसका बहुत ज़्यादा यहाँ पे एचपी होता है भाई, वो जल्दी डिस्ट्रॉय हो जाए। ठीक है, और देख सकते हो यहाँ पे परफेक्टली आसपास के एरियाज क्लियर हो चुके हैं and now it's a 3 star guys. अगर आप इस ड्रैगन आर्मी की बात कर रहे हो तो या ये एक परफेक्ट 3 स्टार आपको निकाल के दे रहा है। तो अब इस बेस में कुछ भी नहीं बचा है और देख सकते हो ये एक परफेक्टली 3 स्टार परफॉर्म होता हुआ आपको दिख रहा है। तो इसी तरह से आपको अपनी आर्मीज को परफॉर्म करना है। ज्यादातर केस में आपको बस इसी टिप्स एंड ट्रिक को फॉलो करके आगे बढ़ना है। कुछ बहुत ही ज़्यादा different type of base e sport scenario का कोई बेस मिल जाता है तो उसमें थोड़ा सोचना पड़ेगा, कस्टमाइज करना पड़ेगा अपनी अटैक स्ट्रेटजी में, बाकी नहीं तो फिर एक परफेक्ट 3 स्टार आपको आएगा ही आएगा। इसके बाद एक आखिरी और अमेजिंग आर्मी कॉम्बिनेशन की बात करें, ये भी एक विच की आर्मी कॉम्बिनेशन आती है। इसमें 9 विच के साथ 2 आपको गोलम लेके जाना है और यहाँ पे सीसी में भी आपको हॉग राइडर्स को लेके जाना है। ओके, ये आर्मी कॉम्बिनेशन में सबसे बेसिक टिप्स एंड ट्रिक होता है कि विचेस को सेंटर्स में एट एनी हाउ लेके जाना है। इसमें आप कोई भी पॉइजन स्पेल नहीं लेके जा रहे हो और सीसी के ट्रुप्स अगर निकलते हैं तो आपकी विच ही सीसी के ट्रुप्स को डिस्ट्रॉय करेगी एक रस स्पेल की मदद से। ओके, तो चलिए इस अटैक्स को परफॉर्म करना है। बस इतना ही बेसिक टिप्स एंड ट्रिक है इस अटैक्स का और कोशिश करना है कि आपके ट्रुप्स बस रोटेट ज़्यादा ना करें, एक दो विचेस को किनारे में डाल दो जो कि बेस के किनारे किनारे रोटेट करे। मैक्सिमम सीसी के मैक्सिमम आपके विचेस यहाँ पे सेंटर्स में जानी चाहिए। ओके परफेक्ट, यहाँ पे हम लोग को बेसिस मिल चुका है। ये भी एक Townhall 9 का मैक्स आउट बेसिस मुझे दिख रहा है लगभग लगभग। और चलिए इस बेसिस को डिस्ट्रॉय करने के लिए यहाँ पे हम लोग अटैक्स को एग्जीक्यूट करते हैं। सबसे पहले जो चीज़ हम लोग यहाँ पे करेंगे सीसी सेंटर्स में, भाई इस बार तो पक्का सीसी को हम लोग की विचेस ही डिस्ट्रॉय करेगी। एंड uh, एक काम करते हैं, यहाँ पे गोलम को ड्रॉप करते हैं सबसे पहले, ठीक है। ये आप कोशिश करना कि आप पैका को भी ड्रॉप कर सकते हो किंग के बाद, ठीक है। यहाँ पे कॉर्नर्स में हम लोग किंग को और गोलम को ड्रॉप करेंगे। दो गोलम को ड्रॉप करने के बाद किंग ड्रॉपमेंट होगा, क्वीन को कॉर्नर से ड्रॉप करेंगे, विचेस को यहाँ पे रखेंगे जिससे जो विच है ना वो सेंटर में मूव करेगी, ठीक है। और ऐसा अगर बेस नहीं होता तो स्टार्टिंग में आप चाहो तो यहाँ पे जंप स्पेल का यूज़ करके भी विचेस को आगे सेंटर में लेके जा सकते हो। ऐसे बेसिस है इसलिए हम लोग अभी जंप स्पेल का यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। और देखते हैं अगर सीसी नहीं निकला तो बेस्ट है। ओके, सीसी यहाँ पे निकल चुका है। तो यहाँ पे अब देखो जो रेस्ट स्पेल हम लोग ड्रॉप किए हैं ना, इससे हम लोग का जो सबसे बड़ा फायदा ये रहेगा कि जो विचेस है वो आसानी से सीसी को डिस्ट्रॉय कर देगी। देखो इलेक्ट्रो ड्रैगन जैसे जो सीसी के ट्रुप्स है उनको ईजिली डिस्ट्रॉय कर लिया जाएगा यहाँ पे ईजिली। अब यहाँ पे आप चाहो तो एक हीलिंग स्पेल ड्रॉप करके सारे के सारे जितना डैमेज पड़ा है आपके ट्रुप्स को उसको हील कर सकते हो। यहाँ पे एक जंप स्पेल ड्रॉप करके सारे विचेस को आप अंदर में भी ड्रॉप करवा सकते हो, यानी तो फिर स्केलेटन स्पेल जो लेके जा रहे हो उसको ड्रॉप कर दो, एडी डिस्ट्रॉय हो जाएंगे। ऐसे बेसिस पे ड्रैगन अटैक करना एक बहुत ही दिक्कत वाली बात हो सकती है और चांसेस रहता है, एक चांसेस रहता है कि फेल भी हो जाए, बट ऐसे बेसिस पे विचेस अटैक बहुत ही ईजिली एग्जीक्यूट होती है और परफेक्टली 3 स्टार देती है। देखो ना हम लोग को अब सीसी ट्रुप्स यूज करने की ज़रूरत पड़ी, एक रेस स्पेल, एक जंप स्पेल और एक स्केल्टन स्पेल भी बचा हुआ है और ये बेसिस एकदम परफेक्ट थ्री स्टार है। चलिए पूरे चीज़ों को अब स्वैग देंगे, हम लोग कुछ नहीं यूज़ करने वाले हैं। आर्चर को चाहे तो ड्रॉप भी कर सकते हैं, मैक्सिमम ऑफ फीचर्स हम लोग की बची हुई है ऑलमोस्ट, और ये एक परफेक्ट थ्री स्टार है। सो गाइस अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो don't forget to like, subscribe and press the bell icon. हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, और bye clashers, have a good day, clash on यार।
किले में घुस के लगा के नुस्खे, सोले पर से दुश्मन तर से, यही है clash of clans रे। क्लैन के।